जय श्री कृष्णा, राधे राधे। ये वीडियो निधिवन में घटी एक सच्ची घटना पर आधारित है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना, और अगर आपने अभी तक आपके अपने Local Journey YouTube Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ मैं आप सबके लिए रोज़ाना नए नए वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। दोस्तों, एक बार कलकत्ता का एक भक्त अपने गुरु की सुनाई हुई भागवत कथा से इतना प्रभावित हुआ कि वह हर समय वृंदावन आने की सोचने लगा। उसके गुरु उसे निधिवन के बारे में बताया करते थे और कहते थे कि आज भी भगवान यहाँ रात्रि को रास रचाने आते हैं। ये सब सुनकर उस भक्त को इस बात पर विश्वास नहीं हो रहा था। खैर, उस भक्त ने एक दिन निश्चय किया कि वृंदावन जाऊंगा और ऐसा ही हुआ। श्री राधा रानी की कृपा हुई और आ गया वृंदावन। उसने जी भरकर बिहारी जी और राधा रानी का दर्शन किया, लेकिन अब भी उसे इस बात का यकीन नहीं था कि निधिवन में रात्रि को भगवान रास रचाते हैं। उसने सोचा कि एक दिन निधिवन रुक कर देखता हूँ, इसलिए वो वहीं पर रुक गया और देर तक बैठा रहा और शाम जब होने को आई तब एक पेड़ की लता की आड़ में छिप गया। जब शाम के वक्त वहां के पुजारी निधिवन को खाली करवाने लगे तो उनकी नज़र उस भक्त पर पड़ गई और उसे वहां से जाने को कहा। पुजारी के कहने पर वो भक्त वहां से चला गया, लेकिन उस भक्त के मन में उथल पुथल चल रही थी। वो तो रास बिहारी की रासलीला देखने के लिए लालायित था। अगले दिन फिर से वह वहां जाकर छिप गया और फिर से शाम होते ही पुजारी द्वारा निकाल दिया गया। ऐसा करते करते आखिर एक दिन उसने निधिवन में एक ऐसा कोना खोज निकाला जहां उसे कोई न ढूंढ सके, और वो भक्त आंखें मूंद सारी रात वहीं निधिवन में बैठा रहा। और अगले दिन जब सेविकाएं निधिवन में साफ सफाई करने आई तो पाया कि एक व्यक्ति बेसुध पड़ा हुआ है और उसके मुंह से झाग निकल रहा है। तब उन सेविकाओं ने सभी को बताया तो लोगों की भीड़ वहां जमा हो गई। सभी ने उस व्यक्ति से बोलने की कोशिश की, लेकिन वो कुछ भी नहीं बोल पा रहा था। लोगों ने उसे खाने के लिए मिठाई दी, लेकिन उसने नहीं ली और ऐसे ही वो तीन दिन तक बिना कुछ खाए पिए बेसुध पड़ा रहा। और पाँच दिन बाद जब उसके गुरुजी को गोवर्धन में जो रहते थे उनको बताया गया, तब उनके गुरुजी वहां पहुंचे और उसे गोवर्धन अपने आश्रम में ले आए। आश्रम में भी वो ऐसे ही रहा और एक दिन सुबह सुबह उस व्यक्ति ने अपनी गुरुजी की ओर इशारा करके लिखने के लिए कलम और कागज मांगा। गुरुजी ने ऐसा ही किया और उसे वो कलम और कागज देकर मानसिंह गंगा में स्नान करने के लिए चले गए। जब गुरुजी स्नान करके वापस आश्रम आए तो पाया कि उस भक्त ने दीवार के सहारे लगकर अपना शरीर त्याग दिया था और उस कागज पर जो उसको लिखने के लिए गुरुजी ने दिया था उस पर कुछ लिखा हुआ था। अब उस पर क्या लिखा हुआ था ये आप ध्यान से सुनिए। उस पर लिखा हुआ था, गुरुजी मैंने यह बात किसी को नहीं बताई है, पहले सिर्फ आपको ही बताना चाहता हूँ। आप कहते थे ना कि निधिवन में आज भी भगवान रास रचाने आते हैं, और मैं आपकी बात कही जो थी उन पे यकीन नहीं करता था, लेकिन जब मैं निधिवन में रुका तब मैंने साक्षात बांके बिहारी का राधा रानी के साथ गोपियों के साथ रास रचाते हुए दर्शन किया और अब मेरी जीने की कोई भी इच्छा नहीं है। इस जीवन का जो लक्ष्य था वो लक्ष्य मैंने प्राप्त कर लिया है और अब मैं जीकर क्या करूँगा। श्याम सुंदर की सुंदरता के आगे ये दुनिया वालों की सुंदरता कुछ भी नहीं है, इसलिए आपके श्री चरणों में मेरा अंतिम स्वीकार कीजिए। और वो परिणाम करके और उन्होंने अपने देह त्याग दी। वो पत्र जो है उस भक्त ने अपने गुरुजी के लिए लिखा था। आज भी मथुरा के सरकारी संग्रहालय में वो पत्र रखा हुआ है जो कि बंगाली भाषा में लिखा हुआ था। कहा जाता है कि निधिवन की सारी लताएं गोपियां हैं जो एक दूसरे की बाहों में बाहें डाले खड़ी हैं। जहां रात में निधिवन में राधा रानी जी बिहारी जी के साथ रासलीला करती हैं तो वहां की लताएं गोपियां बन जाती हैं और फिर रासलीला आरंभ होती है। इस रासलीला को कोई नहीं देख सकता। दिन भर हजारों बंदर, पक्षी, जीव जंतु निधिवन में रहते हैं, पर जैसे ही शाम होती है सब जीव जंतु बंदर अपने आप निधिवन से बाहर चले जाते हैं। एक परिंदा भी वहां पर नहीं रुकता रात को। यहाँ तक कि जमीन के अंदर के जीव, चींटी आदि भी जमीन के अंदर चले जाते हैं। रासलीला को कोई नहीं देख सकता क्योंकि रासलीला इस लौकिक जगत की लीला नहीं है। रास तो अलौकिक जगत की परम लीला है।